हेलो फ्रेंड्स, सीबीएसई बोर्ड के छात्रों के लिए बहुत ही बड़ी खबर। जैसे कि पता होगा 17 तारीख को एजुकेशन मिनिस्टर लाइव आने वाले हैं, लेकिन जो स्टूडेंट्स की आवाज़ है वो सीएम यानी कि आपके एजुकेशन मिनिस्टर से लेकर पीएम यानी नरेंद्र मोदी तक आवाज़ पहुंच चुकी है। यानी एग्जाम की डेट को लेकर जो अब फैसले हैं उसको लेकर जो बातें हैं, आवाज़ जो उठनी शुरू हो गई है अब नरेंद्र मोदी तक जा चुकी है। उनसे अब ये बातों को शेयर कर किया जा रहा है कि एग्जाम्स की डेट को लेकर सीबीएसई बोर्ड के छात्रों को लेकर देश भर के 2021 बोर्ड एग्जाम्स को लेकर सबसे बड़ी जो है बातों को नरेंद्र मोदी जी को बताया जा रहा है। वही सबसे बड़ी मैं आपको पूरी कंप्लीट आपको बताऊंगा खबर के लिए जो 10वीं 12वीं छात्रों के लिए होगा और इसको लेकर यानी कि स्टूडेंट्स को लेकर जो है 17 तारीख के जो फैसले होंगे क्या होगा, क्योंकि जो टीचर्स के साथ टॉकिंग होने वाली है, स्टूडेंट्स के साथ टॉक में तो काफ़ी कुछ उम्मीदें थी। 10 तारीख से पहले तो ट्वीट्स इस तरीके से एजुकेशन मिनिस्टर जी कर रहे थे, लगता मानो 10 तारीख को सब कुछ फाइनल हो जाएगा, इस तरीके से एजुकेशन मिनिस्टर रिएक्ट कर रहे थे, मानो सब कुछ जो है वो हर एक स्टूडेंट्स की बातों को सुन रहे हो। लेकिन 10 तारीख को उन्होंने कुछ नहीं कहा। छात्रों की बहुत ही सारी उम्मीदें थी, अभी भी छात्रों की होप है 17 तारीख को लेकर, तो कई सारे छात्र जो है होप नहीं रखते हैं। क्यों नहीं रखते हैं? लेकिन एक बात हमेशा स्टूडेंट्स को याद रखना चाहिए, मार्च में जो आपकी परीक्षा कैंसिल हुई थी उसमें आपके एजुकेशन मिनिस्टर का सबसे बड़ा रोल था। तो अभी मैं आपको बताता हूं सबसे बड़ी खबर। देखिए आपको उससे पहले टीचर्स के यानी कि टीचर्स के भी आपको मैं बताता हूं, क्योंकि कल आपके 17 तारीख को जब आपके एजुकेशन मिनिस्टर जब लाइव आएंगे तो उससे पहले टीचर्स ने कौन से सजेशन रखे। टीचर्स भी ऑलवेज स्टूडेंट्स का भला ही चाहेंगे, भले ही टीचर्स क्यों ना कहें कि हमारी सिलेबस पूरी कंप्लीट हो चुकी है, सीबीएसई बोर्ड को ये क्यों ना बताएं लिखित में, लेकिन सच्चाई वही आपको बताएगा जो आपको पढ़ा रहा है और सच्चाई वही बताएगा जो खुद पढ़ रहा है। यानी कि हम बात कर रहे हैं टीचर्स और स्टूडेंट्स की, इससे बेहतर कोई नहीं बता सकता कि कितनी बढ़िया पढ़ाई हो रही है और स्टूडेंट्स कितने एग्जाम्स को लेकर प्रिपेयर हैं। सबसे बड़े स्कूलों की बात कर रहे हैं, केंद्रीय विद्यालय टीचर्स का क्या कहना है, उन्होंने क्या कहा है, I want to suggest, CBSE board को सजेस्ट किया है कि exam this year cancel because school are close since 9 month और ये बहेरी यानी it is very difficult to teach online. अब यहाँ पे आप देखिए टीचर्स कह रही है, स्टूडेंट्स की बात मैं आपको नहीं बता रहा हूँ, टीचर्स खुद कह रहे हैं it is very difficult to teach online due to poor network connectivity. CBSE board भी इस बात को भली भांति समझती है कि जहां सीबीएसई बोर्ड का ऑफिस है वहां पर नेटवर्क आ जाने से ये पूरा ये नहीं मान लेना चाहिए कि पूरे देश भर में स्टूडेंट्स के पास प्रॉपर नेटवर्क कनेक्शन होगा, प्रॉपर उनके पास ऑनलाइन पढ़ाइयों की ऑल फैसिलिटीज होगी। तो ये लेकिन ये बातें सीबीएसई बोर्ड भी समझती है, लेकिन आखिर यही सवाल होगा एजुकेशन मिनिस्टर से सीबीएसई बोर्ड को कि छात्रों की नुकसान हुई है, यानी कि इस बात को सीबीएसई बोर्ड और एजुकेशन मिनिस्टर दोनों को ही समझना चाहिए। स्टूडेंट्स को यानी कि आपने भले ही 30% सिलेबस को कम कर दिया, लेकिन वो 30% इतना नहीं था, यानी कि वो 30% इतना भी आपने कम नहीं कर दिया जिससे स्टूडेंट्स की पूरी तरीके से पढ़ाई हुई। आपने 30% कम कर दिया, लेकिन यहाँ पे जो 70% सिलेबस था उसकी पढ़ाई हुई ही नहीं। तो ये बातों को सीबीएसई बोर्ड को समझना चाहिए। वहीं सबसे बड़ी मैं आपको बता रहा था कि पीएम तक आपकी जो बातें हैं वो पहुंच चुकी है, यानी कि बात करें उड़ीसा के सीएम ने पीएम मोदी को चिट्ठी लिखी है। चिट्ठी में क्या लिखा है, उन्होंने कहा कि with no dates for examination को सीबीएसई बोर्ड ना ही आपकी डेट्स अनाउंसमेंट कर रही है। वहीं सत्रह तारीख को उम्मीदें है कि सत्रह तारीख को करेगी, लेकिन वो भी एक जो बातें हैं वो उस पर सत्रह तारीख पर निर्भर होता है। लेकिन उन्होंने क्या लिखा है, उन्होंने लिखा है कि सीबीएसई बोर्ड की जो परीक्षाओं की जो डेट्स आ रही है, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स आपके हैं, जेई मेंस और नीट की जो परीक्षाएं हैं, इसकी डेट्स को लेकर पूरी एकेडमिक सेशन का टाइम फ्रेम को लेकर उन्होंने ये आपकी नरेंद्र मोदी जी को, यानी कि आपके आपके जो ओडिशा के सीएम हैं नवीन पटनायक जी, उन्होंने ये लेटर लिखा है सेंट्रल को, यानी कि केंद्र केंद्र सरकार यानी कि नरेंद्र मोदी जी को लिखा है, ताकि वो सीबीएसई बोर्ड के टाइम फ्रेम को लेकर आपके एग्जाम्स, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स को लेकर कहे। यानी कि बातें जो है वो आपकी ओवरऑल जो बातें हैं वो पीएम तक भी जा रही है। लेकिन आखिरकार छात्रों को भी उम्मीद है कि एग्जाम्स पर कोई हमारे हित में फैसले हो, एग्जाम्स पर वही फैसले हो जो इस समय यानी कि जो वाकई स्टूडेंट्स का नुकसान हुआ है उसको देख कर लिया जाए। तो फ्रेंड्स काफ़ी सारी उम्मीदें हैं आपकी सत्रह तारीख पे काफ़ी सारी है, क्योंकि बातें जो मैंने आपको बताया यहाँ तक भी जा चुकी है। और हम बात करें सत्रह तारीख को लेकर तो काफ़ी सारे जो आपके सोर्सेस हैं उनका मानना है कि सीबीएसई बोर्ड ज़्यादा डिले नहीं करेगी, सत्रह तारीख को आखिरकार फैसला जो है एजुकेशन मिनिस्टर दे सकते हैं। उम्मीदें यही है। आप लोग भी इस डेट्स को लेकर आप लोग नीचे बताइएगा कि आपको क्या लगता है एग्जाम्स को लेकर क्या फैसले होंगे, क्योंकि बात करें दस तारीख को लेकर तो स्टूडेंट्स की काफ़ी सारी उम्मीदें थी लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। तो ऐसे में सत्रह तारीख को लेकर भी छात्रों के मन में कई सारे प्रश्न होंगे, आप नीचे मुझे पूछिएगा। वहीं फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक जो कर दीजिएगा। फिलहाल की इस वीडियो में इतना ही। वहीं चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि सीबीएसई बोर्ड की हर एक लेटेस्ट अपडेट अब आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराते रहते हैं। तो अभी इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, जय हिंद।